गुड इवनिंग गुड इवनिंग ओल फ्यू जल्दी से जॉइन कर लो बिना समय गवाए हाँ जी 30 जून तक क्या बाते कर रहे हुआ है चलो करें शुरुवात जहां से हमने अपना सेशन जो है पिछली बार थोड़ा था वहीं से कॉंटिन्यू करेंगे ठीक है चलो तो पिछली बार जो है हमने जो सेशन में हमने डिसकस किया था गवर्नर जनरल्स बिफोर 1857 डिसकस कर रहे था हम ठीक है और गवर्नर जनरल्स में मैंने शुरुवात की थी राइट फ्रॉम वारन हिस्टिंग्स से हम आगे बढ़े थे ठीक मार्कस वेलेजली, मार्कस कॉन्वलीज और सेंट जोर्ज वेरलॉक और साथ में लॉर्ड मिन्टो मार्कस हेस्टिंग इन सब के बारे में बताया था ठीक है, जॉर्ड अडम्स, लॉर्ड आमस्ट और विल्लियम बेंटिक देखो, बेंटिक सहाब जो है ये 18.28 में आये थे मैंने पिछली बार में बताया था आपको 18.33 में 5 साल का इनका कारेकाल कंप्लीट हुआ लेकिन 5 साल का कारेकाल जब इनका कंप्लीट हुआ था उस समय आई थी चार्टर आक्ट 18.33 चार्टर आक्ट 18.33 और फिर ये बन गए थे उससे governor general of British India पहले थे governor general of British possessions in India और फिर बन गए governor general of India या governor general of British India यह इनने सती प्रता के खिलाब जो है एक कानून बनाने कोशित की थी Bengal riding जिसके ज़रीए ये चाहते थे कि जो एसी मैलाइ जो सती नहीं होना चाहती प्रति के साथ उनको कम से कम बचा लिया जाए मलवारी सिस्टम और आगे वढ़ाया गया था इनके समय पर पंजाब और वेस्ट इंड यूपी के इलाखों में कोल विद्रो भी वा था 1331 में और उसके अलावा एक खोला गया था तोलकाता में एक बड़ी चीज थी ठगी ठगी प्रथा को इन्हां ने खत्म किया मैं ठगी प्रथा के बारे में थोड़ा सापको एक कहानी सुना जता हूं जल्दी से क्विकली देखो ठग जो है ना हमने एक मूवी देखी है चल्चेत्र सिनेमा में आगकल किया बड़ा अच्छा दिखाया गया बट ऐसा नहीं था अक्च्वल में ठग जो है वह वैसे नहीं थे जैसा उसके अंदर पोट्रे किया गया मूवीज कई बारे में आपको थोड़ा बताता हूं यह जो प्राब्लम है ना यह जो ठगी की यह अंग्रेजों के भी भारत मे आने से पहले से शुरू ओ गई एक प्राबलम थी यह शायद के लो दिल्ली सल्तना 13 से शुरू एक प्राबलम थी जो बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी जब शाजहान रूलर थे शाजहान के समय पे जब शाजहान ने बहुत बड़ी-बड़ी मारतें बनवाई बहुत सब्सक्राइब ने लगे तब उस समय पर जो है ठग जो है वह बहुत ज्यादा बड़े और यह करते कि भारत में जो व्यापारी थे ज्यादा ट्रेडर वह जब जंगली रास्ता क्योंकि भारत में ज्यादा तर सडकों का नेटवर कि तरफ बड़ा फ्याला नहीं था जंगली रास्ते थे जिन से होकर गुजरते थे आम लोग अभी जो आम लोग और खासतोर पर व्यापारी जब इन रास्तों से गुजरते थे तो ठक रास्ते में भेश बदल के उनके टोलियों में शामिल हो जाते थे और रात को जब व्यापारी कहीं रुखते थे अराम करने क तो यह मोटलस आपरेंडी रहता था इन ठगों का और यह थग गयानी इनके बीट में कहते हैं कि एक बड़ी कहानी जो है वह फेमस थी वह कहानी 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 कि यह थग है यह सब एक दूसरे का ब्रेनवाश भी करते थे जादा से जादा लोगों को अपने ठग ग्यांग में जोडने के लिए और उनमें से एक मशूर कहानी जो मैं आपको बता देता हूं जो थोड़ा आपको मदा आएगा इसको सुनने में इंट्रेस्टिंग है कि यह थो ठग थे यह ठग जो है इनके अंदर एक प्रता थी आपने एक राक्षस के नाम जरूर सुना होगा जिसको कह पर भी उसके शरीर से खुन निकलेगा और जमीन पर गिरेगा तो वहां से एक और राक्षस पैदा हो जाएगा जरूर आपने जरूर यह कहानी जरूर सुनी होगी तो देवी काली माता जो है उन्होंने यह बीड़ा उठाया कि वह उसका नाश करेंगी देवताओं की कहने पर हो वह उसको मारने चलती हैं लेकिन उसको मारने जब जाती है तो कोई भी हत्यार इस्तमाल करती है तो बहुत सारा खुन निकलता है राकषस का और रटभीद्य पैदा होते जाते पहले तो देवी मां ने इस समस्यां से निवतने के लिए उस राक्षस का खुन पिया लेकिन जब उससे भी कोई काम नहीं चला तो फिर देवी पहाड़ों में बैठ गई और कुछ देज उन्होंने तपस्या कि और अपने शरीर के मैल से उन्होंने दो देवों को स्वरूप दिया और उनके अंदर फिर प्राण कुके और उनको अपनी चुन्नी फ जाल दो और भीच दो कि इनके शरी से खून भी ना निकले और इनका दम घुटने से इनकी डत हो जाए या मृत्ति हो जाए तो इसकी वज़े से यह कहा जाता है कि यह जो दो देव थे तो यह ठगों में मानना था यह जो देव दो देव थे इनी के वंशद हैं सारे ठग अ जरों में अलग अलग धर्मों में जरूर पैदा हो रहे हैं लेकिन सब जो हैं उनी ठगों के वंशद हैं और देवी मा के कहने से उनको यह कर्म करने के आजादिया वो किसी को भी मार सकते हैं और किसी के भी प्रान हर सकते हैं तो यह एक परंपरा उनमें थी अब हुआ क्या कि William Bantic साब को लगा क्या यह तो बड़ी problem है क्योंकि उनको यह कहानिया उनको भी सुनने में आती थी कि यह ऐसी ऐसी कहानिया जो है प्रचलित है ठगों के बीच में ठग पकड़ तो लिये जाते थे कभी न कभी लेकिन ठगों के अंदर से यह दिमाग में जो यह problem थी जो हर हि अलग अलग घरों में जरूर हुए लेकिन हम जरूर उन्हीं जो है वो देवी के बनाये हुए देवों के जो है वंशत है तो यह सोचते रहते थे अब लेकिन विलियम हेंरी सिलीमान जब आये तो उन्होंने देखा कि यह problem बहुत जटल है इसका कुछ निप्टारा करना पड़ेगा और उन्होंने इसको ठीक करने के लिए एक रास्ता चला उन्होंने कुछ मौलवियों की और पंडितों की भ्रहमनों की फौज बुलाई और उनसे कहा कि हम कुछ ठगों को पकड़ कर लाएंगे और उनको आपके हवाले कर देंगे और आपने उन्हें कोसना है उन्हें डर दिखाना है धर्म का डर दिखाना है और उन्हें बोलना है कि आपको श्राप लगेगा या आपको नर्क का द्वार भी नहीं मिलेगा ऐसी ऐसे डर की उन्होंने और मौल्वियों ने अलग-अलग धर्मों के जो लोग थे उनको डर दिखाया कि अगर आप ऐसे गलत कारे करते रहे तो कभी भी जो है वह आपका भला नहीं होगा और कोई भी देवी जो है वह ऐसे नहीं करती कि आपको किसी को मारने का किसी भी आम इंसान को या जिसने कुछ भी नहीं किया तो इसलिए फिर क्या हुआ यह जो ठग थे इनकी टोलियों पे उस समय के लोग जो है वो बड़े अंद्विश्वासी थे जब उनको भ्रामुनों ने डराया और ऐसा कुछ समझा दिया कि भाई नहीं यह आप कर रहे हो गलत है तो वो उन्होंने खिद यह मानना स्विकार कर दिया कि उनसे गलती हुई है और उन्होंने क्या किया कि उन्होंने खुदी जो है अपनीonst platinum करना शुरू कर दिया जब वो बाकी सारे ठगों को छोड़ दिया गया जो जो पकड़े गय से परफ हानी दबारा सुनाइए कि बहुत तुम्हें पाप लगेगा और देवी कभी ऐसा नहीं करती और यह बिल्कुल गलत है तो दुबारा से उनका brainwash किया गया और सारी ठगों की टोलियों ने आके surrender करना शुरू करती है तो यह बहुत एक ऐसा कदम था जो बड़ा ही सोच समझ के उठाया गया कदम था कि जो जिस तरीके से दिमाग इनके पहले से ही बदले जा चुके उनको दुबारा से बदलना होगा धर्म के ही तरीके से तो इसलिए उसको उसी तरीके से बदला गया और प्रथा बहुत हद तक सप्रेस कर दी गई विल्यम बेंटिक के द्वारों ठीके बेंटिक और उनके साथ ही क्लीमान ने ये चीज़ जो है वो प्राप इसके बाद चार्ल्स मेटकाफे जो है मैंने बताया था आपको कि इन्होंने प्रेस की जो रेगुलेशन है उसे वापस लिया था और इसके साथ ही ये कहलाए लिब्रेटर आफ प्रेस इन इंडिया और इनके समय पे क्यालगाटा पबिक लाइडरी भी स्थाक्त की गई थी जो 1836 में अब क्यलाती है National Library of India तो अब क्यलाती है National Library of India इसके बाद Lord Auckland लॉट ऑफ्लेंड का टेन्योर 1836 से 1842 बहुत इवेंट्फुल टेन्योर था शुरुवात में 1838 में अंग्रेजों के बीच में अफगानिस्तान के अमीर चाह शुजा और महराजा रंजीत सिंग के बीच में एक संधी हुग अब आपको थोड़ा से समझा देता हूं यह क्या ह कि अफगानिस्तान के एक पुराने रूलर थे जिनका नाम था शाशुजा जिनको अफगानिस्तान से मार के वहां से भगा दिया गया वो आए और महराजा रंजीत सिंग के कोट में रहे महराजा रंजीत सिंग के टेरिटरी पाकिस्तानी पंजाब और इंडियन पंजाब के लाकों में पहली हुई थी तब और अंग्रेज तब नौर्थ इंडिया के बाकी लाकों में सेटल्ड थे तो उस समय पर तो पहले अंग्रेज उसके बाद फिर माराजर रंजीज सिंग और आगे अफगानिस्तान वा करता था अफगानिस्तान के जो अमीर थे शास्चुजा भ हुआ क्या था कि अफगानिस्तान में एक नया एमिर जो है वो पावर में आगे था दोस्त मौम्मद कान माराजर रंदी सिंग ने उसके खिलाफ शास्चुजा की मदद नहीं की लेकिन शास्चुजा 1838 में अंग्रेजों के पास जा पहुंचता है और कहता है कि मुझे आप भारत तक ना पहुंचे तो पहले अफगानिस्तान को अपने फेवर में कर लो या साद लो किसी भी तरीके से तो उसको फिर बाद में बफर जोन बनाने का उनका एक बीच में हमारे एक ऐसा स्टेट हो जो उनके और हमारे बीच में हमारे फेवर में काम करें तो यह सोचकर उन्होंने जो है अफगानिस्तान को बनाने का काम करना शुरू कर दिया उन्होंने सोचा अफगानिस्तान में अपनी फेवर का आदमी बिठा देते हैं जो पुराना अमीर था शाषुजा तो एक ट्रीटी हुई तीनों पक्षों के बीच में अफगानिस्तान के पुराने अम अमीर है जो अफगानिस्तान में उसको निकाल बाहर करेंगे उसको हटा के बापिस से शाषुजा को गद्धी पे बिठाएंगे तो दोस्त मौम्मद खान वहां पे पॉपुलर था और इसलिए माराजा रंजीज सिंग उसके खिलाफ को लड़ाई लड़ना नीचाहता थी ले के इस संधी में उन्होंने प्रामिस कर दिया तो अंग्रेजों की फॉज गई माराजा रंदी सिंग की टेरिटरी से होते हुए अफगानिस्तान शाषुजा को गद्धी पे बिठाने और वहां की करंट अमीर उस समय के दोस्त मौम्मद खान को गद्धी से गिराने के लिए ठीक है फिर इसके बार पहली अंग्लो अफगान वर हुई अंग्रेजों के बीच में और अफगानों के बीच में अथा सो चालिस से ब्यालिस के बीच में 1840 से 1842 के बीच में ये युद्ध हुआ इस युद्ध में एक काम तो कर दिया आखिले जाकर दोस्त मौम्मद खान क वो हटा दिया शार्चुजा को बिठा दिया जो उनका अब्जेक्टिव था वो कंप्लीट हुआ लेकिन कुछी दिन के बाद अफगानों ने जो है वो गुरीला वार्फेर शुरू कर दिया पहाडी शेत्रों में छुपकर उन्होंने अंग्रेजों के उपर हमले करने के मारा गया तो इस तरीके से अंथ हुआ इस कैंपेइन का शुरुवात में तो उन्होंने अपने फेवर का आदमी बिठा दिया था लेकिन क्योंकि शाषुजा अनपपुलर था वहां के लोग भड़क गए उसको बिठाने के बाद और वहां पे उन्होंने ब्रिटिश आर बैंक 1921 में इंपीरियल बैंक में कनवर्ट हुआ इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया बना उसके बाद 1955 में यह आगे चलके और तब्दील हो गया स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में तो यह है यहां पाँ और 1839 में 1839 में पहला बंगाली निउस्वेपर सामबंद प्रभाकर भी पब्लिश किया जाने लगए तत्व बोधनी सभा बनाई गई 1839 में जिसको बनाया था देबेंदर नाट टेगोर साब में अब यह कौन है गुरुदेव रभिंदर नाट टेगोर के फादर देबेंदर नाट टेगोर उनके फादर थे द्वारका नाट टेगोर ठीक है तो सिदा नोट कर लो बहुत इंपॉर्टेंट है इसके बाद क्योंकि आउकलेंड का तो जो यह पूरा सफर था वो खराब रहा था वो आते वक्त उनकी सेना बुरे तरीके से मारी गई थी तो लॉड एलन बरोग को उनकी जगह पर पॉइंट किया गया 1842 से 1844 के बीच में इस सम तो अगे चर्व में बराठाओं को हरा डाल ठीके उसके बाद मदरास जैसे देखो पिछले लेक्ट्चर में मैंने बताज था एटीन जिरो उसिक्स में Bank of Bengal Establish किया गया था Bank of Bengal 1806 में 1840 में 1840 में Bank of Bombay Establish किया गया था और ऐसे ही Bank of Madras Establish किया गया 1843 में तो Bank of Madras 1843 में Establish किया गया ये भी 1921 में Imperial Bank बना और finally 1955 में State Bank of India तो 1806 में Bengal 1840 Bombay 1843 मदरास तीनों को जोड़ करके 1921 में अंग्रेजों ने बना दिया Imperial Bank of India जब अंग्रेज यहां से चले गए तो भारत सरकार ने उस सारे एसेट को दे दिया State Bank of India को 1955 में तो ये हुआ पूरा complete उसके अलावा सिंद सिंद राज्य पर पूरे तरीके से कबजा कर लिया अंग्रेजों ने सिंद कबजा कर लिया अंग्रेजों ने 1843 में अब ये मैं आपको ये दोनों खट्ना है बता देता हूँ एक बाद जल्दी से देखो सबसे पहले अंग्रेजो के और सिक्षों के बीच में हुए युद्ध ये इनकी तारीख है 1845 से 46 ये पहला एंग्लो सिक्षों वा था और दूसरा वा था 1848 से 49 के बीच में अब ही मैं इसके बारे में आपको पूरा डिटेल बताऊंगा लेकिन इससे पहले सिंद के बारे में बता देता हूँ कुछ सिंद के ओपर जो है अंग्रेजों ने कबजा किया अब मैं इसको आपको मैप पे दिखा देता हूँ सिंद कहां था देखो अगर यहां था हमारा पंजाब यह जो था यह पुरा पंजाब था ठीक है यह पंजाब के महाराजर अंदीश्थिंग के पास यह इलाके थे तो इधर था सिंध, इसके नीचे इधर सिंध था, तो सिंध ये modern day पाकिस्तान में जो पंजाब है उसके दक्षन में सिंध पड़ता है, तो ये सिंधुआ करता था, अब इस सिंध की कहानी क्या है, एक बार हम जान लेते हैं, कहानी शुरू होती है तकरीबन 1770 से 1770 से, ये वो टाइम है ज जो कहानी है, वो है तालपुरा अमीर्स की, अमीर जो मतलब, basically ये टर्म जो है, वो राजा का synonymous है, एक तरीके से, तो ये यूज किया जाता है, तो ये तालपुरा अमीर्स, 18th century में, जो है, ये सिंध पे, जो है, कंट्रोल करके बैठे थे, 1770 में एक बलूचे ट्राइब, जिसका नाम तालपुरा था, वो कुछ पहाड़ी शेत्रों से निकल कर, सिंध के इलाकों में, सिंध जो मैंने अभी आपको दिखाया, भारत की गुजरात से टच होने वाला इलाका पाकिस्तान का, वहाँ पर जो है, जाके सेटल होगे, अब ये लड़ने में बहुत 1800 में, सन 1800 में मीरफते की मृत्य वे हो गई, यानि की जो उनके जो रूलर थे, उनकी डіЭтоफ हो गई, रूलर की डैथ के बाद, जहान से सुना मीरफते की डैथ के बाद, उनके पूरे राजय को डिवाइड कर लिया उनके भाईयों ने आपस में, ठेक है, अब उन्होंने सिं पहले उनके भाई के पास जितना था मीरफते उसके बाद उन्होंने और उसको ज़्यादा बढ़ाना शुरू कर दिया जैसे जोधपुर के राजा से उन्होंने अमरकोट छीना शिकारपुर और बुककर अफगानों से छीना कराची लुज के चीफ से छीना तो इस तरीके से काफी कुछ आसपास के इलाके चीनते चले गए और सिंद जो है वो फैलता चला गया लगातार जो है सिंद का एक्सपैंशन हो रहा था 1807 में अंग्रेजों को लगा कि भई ये तो अच्छी बात नहीं है जिस तरीके से सिंद की ताकत बढ़ रही है लेकिन उस समय उनके लिए सबसे बड़ा खत्रा जो है वो नेपोलियन फ्रांस का नेपोलियन और रूस में जार जो है वो उनके लिए बड़ा खत्रा थे नेपोलियन ने ये धमकी दी थी कि वो भारत में घुशआगा और भारत के इससे कब जाएगा तो इसलिए जून 1807 में नेपोलियन के डर से अंग्रेजों ने एक रूस के साथ कहीं और नेपोलियन का कोई बहुत अच्छा कोलाबरेशन ना बन जाए रशया और फ्रांस के बीच में कोई कोई ना शर्वास बिश्माइब ना है इसलिए उन्होंने क्या किया कि एक बेरिय बनाने की कोशिश की कि पहले हम सिंद्जों को कंट्रोल में करμεने जो हमारे पड़ोस में यहीं से गूस्द को इसको करेंगे रूसी और निपोलियल्ण निकोला स्मित नाम के एक अफसर को सिंद बेजा गया और सिंद में जो चार यार जो भाई थे मीरपते अली खान के जो भाई थे उनके साथ एक ट्रीटी की गई दोस्ती की ट्रीटी ट्रीटी ऑफ इटर्नल फ्रेंड्शिप अब ये संदी जो है इसके जरिये कुछ समय के लि अब सिंद में जो तीन जो अलग-अलग अमीर बैठे थे एक पाकिस्तानी हैदराबाद पाकिस्तान में हैदराबाद एक जगा तो वहां पे वहां के एक अमीर थे खैरपुर के और मीरपुर के तो सिंद इन तीन हिस्सों में डिवाइड़ था हैदराबाद, खैरपुर, मी पूर इनके तीन अलग-अलग मीर थे यही भाई जो अलग-अलग हो गए थे बाद में तो इनके पास जो है थी 1832 में और रूस लगातार Central Asia में कबजे कर रहा था तो डर ये था कि रूस को कंट्रोल करने के लिए अब ये थे अब ये संदी हुई 1832 में जो संदी हुई 1832 की जो संदी इसमें कुछ ऐसे डिसीजन थे के जितने भी बृटिश ट्रैवलर ट्रेडर है जो व्यपारी है और ट्रैवल करने वाले है सिंध से उन्हें गुजरने दिया जाए फर और सिंदू नदी जो है वो उसका इस्तिमाल भी करने देगा सिंध अंग्रेजों को ताकि वहां से अपने हत्यार जो है वो लेके जा सके क्योंकि देखो अंग्रेजों को हतियार जो है वो लेके जाने थे और वो चाहते थे के बेव बंगोल से सीधा सिंध से हतियार लेकर सीधा नूर्थ तो इसके लिए उन्होंने सिंद्ध करने का फैसनल लिया था और यही के साथ कि अगर हम सिंद्धू नदी का इस्तिमाल करेंगे तो आप हमें ले जाने देना यहां से उसके अलावा जो भी वहां सिंद में बेचेंगे तो उसका रेट सिंद के अमीर जो है वो कंट्रोल कर सकते हैं मालो अंग्रेजों ने लाके वहाँ पे शराब बेची तो उसका रेट भी कंट्रोल कर सकते हैं अमीर जो सिंद के हैं उनको ये ट्रीटी में था ये संदी में था ठीक है और एक और था कि अंग्रेजों का जोदपूर के राजा के साथ अच्छा रिशन था जोदपूर के राजा और सिंद के अमीर सब एक प्रब्लम से परिशान थे जो कुछ लुटे रहे थे कच के वो दोनों को तंग करते थे तो अंग्रेज़ों ने कहा कि एक काम करें कि सिंद्ध के अमीर और जोदपूर के राधा आपस में मिलके अपने पुराने मत्बेद भुलाके एक साथ काम करें कच्च के लुटेरों को पकड़ने के लिए तो यह था 1832 की संधी में लेकिन उसके बाद छे साल के बाद एक और संधी हुई अब लॉट ऑकलेंड 1836 में गवर्नर जनरल बनके आ गए थे और उनको अब की बार तो रश्या के भारत पर हमला करने का खत्रा और जौदा दिखने लगा था और उन्हें लग रहा था कि किसी भी तरीके से सिंध को और अफगानिस्तान को जो है अपने स्ट्रॉंग जो है हत्यार बनाया जाए तो इसलिए उन्होंने क्या किया कि एक चीज यहां पर हुई थी कि उन्होंने माराजा रंजीज सिंग जो थे माराजा रंजीज सिंग अंग्रेजों के मित्र थे उस समय तक 1838 में तो उन्होंने क्या किया कि माराजा रंजीज सिंग ने रोजहान जो सिंद के अमीरों से एक इलाका जो है वो छीन लिया, माराजर रंजीत सिंग ने सिंद के अमीरों से एक इलाखा छीन लिया अब Lord Auckland को ये पक्का यकीन हो गया कि ये अमीर जो है, ये माराजर रंजीत सिंग से अब लड़ाई करेंगे लेकिन माराजर रंजीत सिंग तो अंग्रेजों के दोस्त थे तो उन्होंने हेंडरी पटिंगर को हैदराबाद भिजा ताकि ये जो अमीर है, ये कोई लड़ाई ना करें माराजर रंजीत सिंग से और एक ट्रीटी कर ले, तो अमीरों ने जो है, एक ट्रीटी कर लिए 1838 में और ये कहा कि हम नहीं लड़ेंगे 1839 में जो हुआ क्या कि, क्यूंकि अंग्रेजों ने ये देख लिया था कि जो सिंद के अमीर है, वो उनके फेवर में आप काम नहीं कर रहे तो उनके उपर दबाव बनाया, अपनी फौज से उनकी घेराबंदी करके और उनने कहा कि आप हमसे सबसीडरी ट्रीटी करो हमारे साथ मतलब हमारी फौज आपकी सुरक्षा के लिए आपके पास रहेगी तो अब सबसीडरी ट्रीटी हुई और शिकारपूर बुकर में शिकारपूर और बुकर नाम की जो जगाएं थी सिंद में वहाँ पर एक फौज बिठा दी गई अंग्रेजों की सिंद के अमीरों को तीन लाख रुपे देने पड़े अंग्रेजों को किसलिए ताकि वो जो फौज अंग्रेजों ने उनके यहां पर बिठाई है उसकी मिंटेनस हो सके अब लेकिन अमीर जो है वो आसपास के इलाकों से सपोर्ट जुटाना शुरू कर देते हैं अंग्रेजों के खिलाब क्योंकि वो अंग्रेजों के चंगुल में ज़्यादा देर तक रहना नहीं चाते थे फिर 1843 में जब अफगान एंग्लो अफगान वार खतम हुई थी और अंग्रेजों को बहुत बुरा नुकसान हुआ था उस युद्ध में अंग्रेजों ने ये इल्जाम लगा दिया सिंध पे कि जब हमारी फौजें लौट रही थी तो सिंध ने रास्ता भी नहीं दिया और सिंध ने मदद भी नहीं की यह इल्जाम लगाके उनके उपर जो है वो हमला कर दिया और 1843 में सिंध को जबरदस्ती जो है वो कभजा लिया लिया तो यह कहानी थी सिंध की तो सिंपल बार-बार उनके साथ संदी करते रहे और जैसे ही मौका मिला तो धोके से उनके राज़्यकों हत्या लिया ये कहानी थी सिंद की ठीक है लेकिन सिंद की कहानी कोई खास जादा बड़ी और important नहीं है important है जादा जो इसमें वह अब मैं आपको बताने जा रहा हूं वह ये थोड़ा ध्यान से समझ लेना एक बार मैं आपको बता दू क्योंकि अंग्रेजों और सिख्षों के बीच में दो यूद दुए थे और इसके पीछे का background आपको पूरा समझ लेना चाहिए क्या है ठीक है तो मैं पूरा background बताऊंगा आपको बिलकुल आराम से सुनना देखो क्या होता है इस मैप को देखो यह मैप में यह सिख एंपायर दिखे रहा है अपनी पीक जब सिख एंपायर अपने सबसे बड़े expansion पे था तो इतना बड़ा था दिए और इस समय राजा थे महाराजा रंजीत सिंह लेकिन महाराजा रंजीत सिंह इस से पेले उन्होंने सि Lawrence को कठा किया है महाराजा रंजीत सिंह कि खुद की death 1839 में ओई थी महाराजा रंजीत सिंग इतने ताकतवर थे कि अंग्रेज भी उनसे लड़ने का सोच नहीं सकते थे उल्टा उन्होंने उनके साथ दोस्ती की थी माराजर रंजीत सिंग ने इतना नादर्शा नाम का एक लुटेरा पंजाब से होते हुए दिल्ली में उसे लूट पाठी पंजाब का इलाका रास्ते में था पंजाब बहुत बुरे तरीके से उसको तबाह किया गया लेकिन पंजाब के लोगों ने यह समझ लिया कि अगर हमने अपनी सुरक्षा के लिए कभ बदलना शुरू कर दिया हर इलाके में हर रीजन में मीजल्स बनने लगी जो लड़ाकू कौम सिखों की जो तयार थी अपनी खुद की सुरक्षा करने के लिए अगले आने वाले कुछ सालों में इस हमले के बाद सिखों ने अपने आपको ताकतवर बना लिया अलग लेकिन वो सब आपस में भी लड़ पड़ते थे जब भी होता ऐसा कुछ गड़ लेकिन फिर माराजा रजीज सिंग ने इन बारा की बारा मीजल्स को एकठा किया और इन सब को एकठा करके स्थिक समराज्य की स्थापना की ये मीजल्स थी शहीद मीजल, अलुवालिया मीजल, रोरा, धालेवालिया और फुलकिया मीजल्स ये बारा अलग-अलग मीजल्स थी और खुद माराजा रजीज सिंग इसमें से एक शुकर चक्या मीजल्स से तालुक रखते थे इन्होंने अच्छे रिलेशन बना के मैट्रिमोनियल लाइंसेज के जरिए सारी बारा मीजल्स क उनको इकठा किया तो महराजा रंजीज सिंग ने 18 महाराजा रंजीज सिंग 1801 में उन्होंने अपना स्थिख एमपायर अ क्पायर PK हो गई 1801, 1801 में बनाया है, 1839 में उनकी डेथ हो गई और इसके लिए वो पिछले 10-15 साल से कोशिशे कर रहे थे मदलब 1790 से ही वो कोशिश करते जा रहे थे 1801 में जाके उनने सारी मीजलों को एकटा करके जो है, वो सिख एमपायर बना दिया था अब इसके बाद क्या हुआ, उन्हेंने सिख एमपायर बना तो लिया लेकिन 1839 में जैसे उनकी डेथ हुई, उन्हें नहीं पता था कि सिख एमपायर बहुत बुरे तरीके से बिखरने वाला आगे चलके और वही हो रहा था, अब माराजा रंजी सिंग की डेथ के बाद उनके बेटे कुवर खड़क सिंग को गद्धी पे बिठाया गया कुवर खड़क सिंग, लेकिन खड़क सिंग के खिलाफ साजिश हुई और खड़क सिंग को जहर दे दिया गया वाइट मरकरी उनके खाने में मिला दिया गया था और उनकी मृत्य हो गई अब ये क्यों हो रहा था क्योंकि माराजा रंधी सिंग ने कई सारी शातियां की थी और अलग-अलग वाइवस उनकी अलग-अलग मीजल से थी हर मीजल की जो ये चाहत थी के उनके जो मीजल का जो बच्चा है वो माराजा रंधी सिंग का वो गद्धी पे बैठे और उनकी मीजल ज्यादा ताकतोर हो जाए तो इस चक्कर में आगे बहुत सारी प्रॉब्लम हुई सिखों के बीच में खड़क सिंग जो इस समय पर ये कहलो के माराजा रंधी नो निहाल सिंग बहुत थी कम उमर थे युबा थे और इनको लेकिन फिर भी पसंद बहुत किया जा रहा सारे सिख जो है आम लोग जो है वो non-nihal Singh को बहुत पसंद करते थे, non-nihal Singh को फॉज में भी बहुत पसंद किया जाता था, वो बहुत पॉपूलर हो गय थे बहुत चल्दी, लेकिन फिर non-nihal Singh के खिलाब भी एक साजिश हुई, एक दिन non-nihal Singh एक कारे करके अपने घर लोट रहे थे, अपने दर्बार लोट और रास्ते में उनके ऊपर एक चटान आ गिनी दिखाई पड़ता था पहली द्रिष्टी में कि वो कोई साजिश है और वो चटान जो गिरी उसकी वज़े से उनके एक साथी की तुरंत वहीं पर मौत हो गई और उनको भी काफी सारी चोट लगी थी अब एक अंग्रेज विप्ति थे जो सिख फॉज में थे जिनका नाम था अलेक्जेंडर गाड़नर उन्होंने अपनी किताब में लिखा कि अलेक्जेंडर गाड़नर नौनिहाल सिंग से कुछ पीछे चल रहे थे जैसे छेना की टुकड़ी चलती है तो उसमें पीछे चल रह नाइख गया गया कैंप में वहां पर एक युरोपियन जो है डॉक्टर उनकी जाच करते है अब वो इरॉपियन डॉक्टर को जब उस टेंट के अंदर पहुंचे तो युडूरोपियन डॉक्टर ने देखा कि नौनिहाल सिंग का सर पूरा कुछला जा चुका अब इस बा लेकिन बाद में जब आपने देखा और आप जैसा बता रहे हो तो उसके हिसाब से उनका सर पुरा कुछला गया था और उनके बचने की कोई गुंजाइश नहीं थी तो ओवरॉल बात ये थी कि उनको जान बूज के उनके उपर शायद चटान गिराई गई और उनकी हत्या की गई तो नौनिहाल सिंग्की भी हत्या हो गई इसके बाद उनकी माता खड़क सिंग की वाइफ चांद कौर बीबी चांद कौर जो है वो सिखों की कमान संभालती है कुछ समय के लिए लेकिन फिर इनके रसोईयों के द्वारा इनकी भी हत्या कर दी जाती है बहुती कम समय में तीन सक्सेसर जो थे माराजर रंजीत सिंग के खड़क सिंग नौनिहाल सिंग और चांद कौर सब साज़िशों का शिकार हो गई थे इसके बाल माराजर रंजीत सिंग के एक भाई शेर सिंग को गद्धी मिली और शेर सिंग जो है वो अगले रूलर बने पंजाब के लेकिन शेर सिंग को बहुत सारे जो माराजर रंजीत सिंग के बेटे खड़क सिंग के जो बहुत वफादार लोग थे वो पसंद नहीं करत और खड़क सिंग वफादारों में एक आजीत सिंघ संधा थे दलीते पंजाब एक दिन उनकी शेशी स्ट शेश सिंग से किसी बाथ बहुत हो गला और शेश सिंघ की बीद हो गई था इस इंडिया कंपनी ने 1843 में अपना एजेंट बना के और वो ध्यान से नजर रखे हुए था कि पंजाब में क्या हो रहा है लगातार कई सक्सेस जो हैं किसी साजिश के चलते उनकी मौत होती जा रही है और अंग्रेजों को मौका दिख रहा था पंजाब को अत्याने का जब तक माराजर रंधीत सिंग दिंदा थे तो उनकी हिम्मत नी थी उल्टा उनके साथ वो दोस्ती करके बैटे थे लेकिन अब ये जो घटना करम बदलता जा रहा था उससे अंग्रेजों को एक अपॉर्चॉनिटी दिखाई पड़ रहे थी इसके बाद अंग्रेजों न जो है जान बूझ कर सिखों को उकसाना शुरू किया उन्होंने अपनी फौज को सिखों के बॉर्डर पे लगाना शुरू कर दिया सिखों को लगने ही लगा था कि अंग्रेजों ने जैसे सिंद को 1843 में कबजाया अब वो पंजाब पे भी खराब नियत रखके बैठे सिख ने भी अपनी फौज को अंग्रेजों के सामने लाके खड़ा कर दिया लेकिन हुआ क्या था कि सिख फौज जो है पिछले कुछ समय में कई गुना जादा बढ़ी हुई थी अंग्रेजों ने यही बहाना बनाया अंग्रेजों ने का कि हमने अपने बॉर्डर पे जो जादा बढ़ गई है महराजा रंजीत सिंग के समय से और वह बढ़ी कैसे थी जो बारा अलग अलग मीजल्स थी वह सब अपनी अपनी ताकत को बढ़ाने में लगे थे अपनी हर मीजल अपने अपने फौजियों के नंबर बढ़ाने में लगी हुई थी और जो बारा मीजल सब के फोजी बढ़ गए थे और इसी वजह से जो है ये डर था ये इतनी ज्यादा हत्यार जुटाने की वज़े से और इतनी ज्यादा फोजी ऊन्वे वज़े से अंग्रेजों के लग रहा था ये घ्र और अंग्रेजों ने इसलिए उनके बॉर्डर पर लगाई थी लेकिन बाद में कुछ बॉर्डर चुरू हुआ जब अंग्रेजों ने पंजाब के कुछ इलाकों के अंदर आकर के कुछ इलाकों पर बैठ गए तो फिर वो डिस्प्यूट जो है लडाई में तब्दील हो गय कहते हैं फर्स्ट एंग्लो सिख्वार 1845-46 आप यह कह सकते हो कि अंग्रेजों ने एक मौका देखी लिया था किसी भी तरीके से वह सिख्वों को साके लडाई पर ले आया थे यो दुशुरू हुआ पाथ छोटी छोटी बैटल जोई बैटल अब मुड की दिसंबर 1845 पिर धीरे धीरे सबराओं की लडाई आते आते सिख्वों ने घुट्टे टेक दिए इसके पीछे का कारण यह था कि इतनी बड़ी फॉज होने के बाद भी सिख्वों की प्रॉब्लम यह थी और मॉटन फॉज होने के बाद भी कि उनके दो वजीर लाल सिंग और तेज सिंग व दूसरे मीजल की लोग जो है वो साधिश करके अंग्रेजों तक खबर पहुचा जाते दूसरी लेड़ रही है तो बाकी की मीजल तो उनके अंदर जो एकता नहीं थी उसकी वज़े थे यह पहली सिख्वार का नतीज़ा यह निकला कि इसमें जो है सिख्वों की हार हो इसक चार लोग मर चुके थे चारों की डेथ हो चुकी थी और एक छोटा सा बच्चा यंग दिलीप सिंह को घंधी पर बिठाया जो माराजा रंजी सिंग कस सबसे छोटा बेटा था और उनकी एक रानी चांद कौर जिंदन कौर उनकी जो रानी जिंदन कौर उनकी केर्टेकर बनी थी तो दिलीप सिंग यंग दिलीप सिंग राजा थे इस समय पर और उनकी माता उनकी केर्टेकर थी और उस समय पर ये लड 46 का दिन ये ट्रीटी साइन की गई माराजा दिलीफ सिंग जो राजा थे इस समय छोटे सी यंग राजा उनको सतलुज नजी के अपने सारे इलाकों पर से अपना क्लेम छोड़ना पड़ गया दक्षिन में जो भी थे उनके तो वो सारे अंग्रेजों के हाथ आ गए और इसमे डेड़ करोड का हरजाना लगाया गया सिखों पर लाहौर दरबार पर लाहौर जो उनकी कैपिटल था लाहौर दरबार पर डेड़ करोड का हरजाना क्या आपने हमसे बिना मतलब युद्द किया और आपको डेड़ करोड का पैनल्टी लगए वो आपको हमें देना पड़ क्योंकि इसमें एक व्यक्ति थे जिनका नाम था गुलाब सिंग गुलाब सिंग कश्मीर के राजा थे ये पहले सिखों के आधीन आया करते अब वो उन्हें अपने रियासत को अलग कर लिया था गुलाब सिंग ने अंग्रेजों को उक्साया था और कहा था कि तुम इनके पता है यह पे नहीं कर पाएंगे क्योंकि सिक्षों ने हथ्यारों में सारे पैसे फूग दिये इनके पाप पैसे अब है नहीं तो इसलिए जो है यह पैसे पे नहीं कर पाएंगे और फिर तुम इनके और इलाके छीन लेना इंसे ठीक है तो यह साजिस्ष जो है वो गुलाब गुलाब सिंग ने उन्हें अंग्रेजों को बता दी थी और अंग्रेजों ने ऐसा ही किया अंग्रेजों ने डेड़ करोड का हर जाना लगाया जब उसे पे ना कर सके तो कश्मीर और हजारा के लाके उन्हों ने अंग्रेजों ने छीन लिए सिखों से तो सिख दरबार से व सब्सक्राइबूट में गुलाब सिंग को में करोड रुपे की मत में बेच दिया तो Пहले एक करोड की बात हुई थी कि गुलाब सिंग को गुलाब सिंग को को एक करोडी रुपे देंगे और कश्मीर ले जोने और लाल सिंग को उनका वजीर बना दिया और एक अंग्रेज अफसर हेंरी लॉरेंस ये बिटिश रेजिडेंट बनकर लाहौर में बिठा दिये तो ये था ट्रीटी आफ लाहौर 1846 में तो इस तरीके से ट्रीटी आफ लाहौर हुई लेकिन इस ट्रीटी के तुरंत बा जो आपकी जो इनकी माता है उनको हम इनका केटेकर मानते और वजीर होंगे लाल सिंग अंग्रेजों ने ये मान लिया था इस लड़ाई के बाद लेकिन अंग्रेजों ने बहुत हद तक पंजाब पे कंट्रॉल बना लिया था और सिक्षों को ये पसंद नहीं आया लाल सि जो वजीर थे उन्होंने कुछ ही समय के अंदर विद्रो कर दिया दुबारा से सिक्षों को ये बात पसंद नहीं आई थी कि कश्मीर को गुलाब सिंग को क्यों बेचा गए थी और इसी वज़े से उन्होंने जो है वो विद्रो कर दिया लाल सिंग ने विद्रो किया और इस विद्रो को भी अंग्रेजों ने दबा दिया फिर से सिखों करा दिया अब फिर एक और ट्रीटी की गई उसी साल कुछ महीने के बाद वो थी ट्रीटी ओभ भैरोवाग तो पहल प्रावाल की ट्रीटी जो एटीन फॉर्टी सिक्स में हुई इसके अंदर कुछ बदलाव आए थी राणी जिन्दन को अब राजा दिलीब सिंग की गार्डियन शिप से हटा दिया कि भाया यह नहीं है उसकी केर टेकर क्योंकि इन्होंने तो साजिश की थी राणी जिन्दन तो तुरानी जिन्दन को हटा दिया गया आठ सिक्षों की एक काउंसिल बनाए गई जिसमें सारे पंजाब के लिए सारे डिसीजन यह आठ सिक्षों का जो एक एक दस्ता है वही लेगा और उनके उपर बिठा दिया कि अंग्रेज अफसर को कि सारे एड्मिस्ट्रेशन को तो यह संबाल लेंगे आर्ट सिक्षाब उनके ऐठा उनके उपर बैठा हूई अंग्रेज अफसर तो सीदी सी बात तो यह होई ना थो अंग्रेज अफसर लेगा सारे डिसीजिजन आर्ट सिख्षों की सहमती से तो आर्ट सिख्षों की वह कांसल बना दी गई थी और एक पर्मनेंट ब्रिटिश आर्मी लाहॉर में बिठा दी गई तब तक के लिए जब तक दलीव सिंग बढ़े नहीं हो जाते हैं ट्रीटी और भेरोवाल से एक तरीके से जो पूरा पंजाब था वो अंग्रेजों के आधीन आगया अगया सिविल और मिलिटरी पावर अंग्रेजों को पंजाब पर मिल गई थी उसमें सारा अड्मिस्ट्रेशन भी उनके कंट्रोल में आ गया था और फौर्ज भी तकरीबन अंग्रेजों के आधीन या कंट्रोल में ही आ गई थी इसके बाद दूसरी एंग्लोसिक वार हुई 1848 से 49 के बीच में ठीक है दूसरी एंग्लोसिक वार इसमें तीन लड़ाई अब यह तीन लड़ाईयां जो हुई इसमें भी कहानी सेम कुछ वैसे ही थी कि शुरुवात में तो पहली दोनों लड़ाईयों में जो है अंग्रेज जो है बुकुत ज्यादा नुक्तान नहीं पहुचा पाई सिकों को लेकिन फाइनली उन्होंने सिकों को डिफीट कर दि देखो ठिकफ एंपाइर जो है अब सेकिन एंगलों सिख वार जो होई थी इसका कारण ये था किसिक एंपाइर बहुत सारी अपनी इलाके जो हैं इस्ट इंडिया कम्पनी से गमा चुका था जिन्दन कौर से उनके गाडियन शिप भी चीन ली गई थी जो उनका हक था उनक से मांगना शुरू किया कि टेक्स दो हमें और वहां पर एक दिवान थे जो सिखों के वह मूल राज थे उनसे कहा कि इतना पैसा हमें जमा कराओं मूल राज जो थे इस बात से बड़े हैरान हो गए कि हमारी इलाकों से हमसे जबरदस्ती टेक्स कलेक्ट किया जा रहा है और इस बात पर मूल राज ने विद्रो कर दिया तो दिवान जो मूल राज जो मूल राज उन्हों ने विद्रो कर दिया जैसे उन्हों ने विद्रो किया तो पंजाब के अलग-अलग इलाकों में सिखों ने कई जगा विद्रो क कर दिया और six soldiers ने अंग्रेजों के खिलाफ जंग छेड़ दी थी और फिर ये तीन लडाईयां हुई थी बैटल अफ राम नगर चिलियावाला और गुजरात ये गुजरात ये पाकिस्टानी पंजाब में गाउं था इसका नाम गुजरात था अब इन युद्धों का नतीज तता अंग्रेज जीते या सिख जीते लेकिन तीसरी और अंतिम लडाई जो हुई जिसे बैटल अफ गुजरात जो पाकिस्टानी पंजाब में गाउं है वहाँ पे जो लड़ी गई इसमें अंग्रेजों की तरफ से चार्ल्स नेपियर रड़ने आए और उन्होंने बुरे जनरल बनकर भारत में आ चुके थे लौड डलहॉजी और डलहॉजी ने उस समय ये कहा कि देखो पिछली बार तो गलती हो गई थी पिछली बार कभी ट्रीटी अप लाहौर कर रहे थे कभी भैरोवाल कर रहे थे उसी समय पूरे पंजाब को हथ्या लेना चाहिए था पूर रेज अपॉइंट करेंगे कोहिनूर हीरा यंग राजा दिलीव सिंग से ले लिया गया और बिटिश रानी के ताज में जड़ दिया गया जो आज भी बिटिश एमपायर में के पास ही है और उनी की रानी के ताज में जो है वो जड़ा गया है वही पर मौजूद है ठीक है तो ये था Second Anglo-Sikh War, इस तरीके से Anglo-Sikh War जो है, वो खत्म है, ठीक है, तो दो लड़ाईया थी, First Anglo-Sikh War जो हुई थी, 1845 से 46 के बीच में, पहले ये पांच लड़ाईया हुई और उसके बाद Treaty of Lahore हुई, लाहुर की संधी में मारानी जिन्दनकौर को केर टेकर बनाया गया, लेकिन उसके बाद, पिर कुछी दिनों के बाद एक और विद्रो हो गया, और फिर दुबारा से Treaty हुई, सिखों के साथ वो थी Treaty of भैरोवाल, भैरोवाल की ट्रीटी में रानी जिन्दनकौर को हटा दिया किया था और उसके अलावा फिर एंग्लो सिख वर्स शुरू ही तब जब अंग्रेजों ने जबरदस्ती जाके 1848 में टेक्स जो है वो मांगना शुरू किया और जब तो दिवान जो थे सिखों के मूल राज मुलतान के दिवान उन्हों ने पहले विद्रो किया और फिर सिखो को हार मिली और फिर पंजाब को पूरे तरीके से हथ्याल याद जल हो ठीक है जी देखो इसमें जो छोटी-छोटी बैटल है इसमें आप इनको ज्यादा मत समझो बस नाम अगर याद रखने तो रख लो बहुत ज्यादा इंपोर्टेस नहीं है सिंपल है फर्स्ट एंग्ल रखना है और डाट्स हाओ जो स्थिक एंपायर वाज अनेक्स्ट बाइब रिटिश तो यह आखरी एक बड़ा एंपायर था जिसे अंग्रेजों ने अपने कबजे मिल लिया तो यह मैंने आपको पूरा समझा दिया अब हम आगे चलते हैं जो जहां पर हम मौजूद थे ज 1843 में जैसा मैंने आपको बताया था तो सिंद्ध को गबजालिया लौड एलन बिरोग ने 1845 में लौड देखो 1844 से 48 तक टैन्योर है लौड हेंडरी हार्डिंग का टैन्योर है और इनके समय पे पहली एंग्लो सिक वह रोई ही हेंडरी हार्डिंग के समय पे और इस समय ट् और इसी दोरान जो है जो जम्मू के जो राजा थे डोगरा राजा गुलाब सिंग उन्हों ने 75 लाक रुपे दे करके जो है कश्मीर को खरीद लिया था पहले डील हुई थी एक करोड रुपे की के गुलाब सिंग एक करोड रुपे देंगे लेकिन बाद में फाइनली डील स सेपाश सब दे युणाल हंए अगे में लोड हेंंड के समय पर रुट की इंजिनेरिंग शेम्राइज और जो सबसक्राइए था इसके बाद आये लॉड डलहॉजी डलहॉजी 1848 में आये थे लेकिन अपने से 50 साल पहले आया हुआ एक आदमी जो जो थे लॉड वेलेजली उनके नक्षे कदम पे पूरा चल रहे थे ये वेलेजली जब 1798 में आया था तो उसने जो एक पॉलिसी जिसको बड़े स्थर प को मजबूर करते थे और एक फॉज को उनके यहां पर रखवाया जाता था और उनके इंटर्नल मैटर्स में फिर घुस जाया करती थे इस्ट इंडिया कंपनी डलहॉजी और भी दो कदम आगे डलहॉजी ने तो हथ्याने का नया तरीका अपना लिया डलहॉजी कहता है जिस इस इंडिया कंपनी अब तक सिर्फ एड्मिस्ट्रेशन का रोल निभा रही थी 1833 के बाद से 1853 में तो चार्टर एक्ट में यह कह दिया गया था कि पता नहीं कब तक इस इंडिया कंपनी भारत में कभी भी इसको बापस बुलाया जा सकता है एक्ट में ही यह साफ हो गया 1849 में डलहौजी के टेन्योर में महिला स्कूल भी स्थाफित किया गया था बेथून कॉलिजियेट स्कूल यह बेथून स्कूल के नाम से जाना जाता है इसकी स्थापना की थी जॉन एलियट ड्रेंक वाटर बेथून ने तो यह 1849 में बना था यह फैक्ट है नोट कर लेना बहुत इपॉर्टन है तो बेथून कॉलिजियेट स्कूल जिसे कैलकटा फीमेल स्कूल भी कहा जाता है इसको बनाया गया था जॉन एलियट ड्रेंक वाटर बेथून साब के द्वारा और यह पहला महिला स्कूल था इसके अलावा 1854 में उस समय के ब्रिटन में बैठे जो स सकरेटरी ऑफ स्टेट जो थे उन्होंने भारत के लिए एक ओर्डर भीचा देखा अब मैं आप कुछ बता दो Secretary of State कौन होता है कि एक व्यक्ति जो British Parliament में बैठता है वो Secretary of State है जो भारत के लिए सारे decisions होंगे तो वो व्यक्ति लेगा यह Special Minister या MP है British Parliament में जो भारत के लिए सारे decisions लेता है वो Secretary of State ठीक है? और वो भारत में order देता है Governor General और उनकी Council को और वो उस तरीके से काम होता था ठीक है? तो Secretary of State उसमें Charles Wood थे उन्होंने भारत के लिए एक नया education system जो है बना करके उसको भारत भेजा मतलब एक document भेजा कि इसको लागू करो किसके लिए भेजा था? Dalhousie के लिए 1854 में ये Woods Dispatch भारत भेजा गया ही माहिने में अंग्रेजों ने भारत में education की समस्या को address करने की कोशिश की इसे कहते हैं Woods Dispatch इसने पहले मेकॉले ने भी एक चिंदी चोरी की थी मेकॉले ने कहा था जी downward filtration theory हम सिर्फ middle class को और rich class को पढ़ाएंगे, upper middle class को पढ़ाएंगे अपने आप बाकी के लोगों में education filtration होके नीचे चली जाएगी गरीब लोग कॉपी करेंगे और सीख जाएंगे सारी चीसे उन्हें यह नहीं पता था भारतिय समाज में ऐसा नहीं होता भारतिय समाज में अमीर अमीर है गरीब गरीब है दोनों एक दूसरे की हदों के अंदर नहीं जाते गरीब आदमी चाहकर भी अमीर बनने का कोशिश नहीं कर सकता ना उसके जैसा पहनावा रख सकता ना उसकी तरह बोल सकता है तो क्योंकि सुसाइटी में इतने थे तो इसी बात को समझते हुए चार्ल्स वुड ने कहा कि इस्ट इंडिया कंपनी की जिम्मदारी है पूरे एजुकेशन को प्राइमरी सेकेंडरी और हायर लेवल पे समभाला जाए उसके लिए वुट्स दिस्पैच भारत भीजा गया तो इसलिए इसे मैगना कार आगे इनी के टेन्योर में जो है यह डिसाइड कर लिया गया कि शिम्मला को समर कैपिटल बनाया जाएगा उसके अलावा सेकेंड एंग्लो बर्मीज वार बर्मा आप वयाद होगा बर्मा के राजा पिछली बार बताया था बागी डॉक उनके उपर हमला किया था अंग्रे को बिना किसी उक्सावे के हमला करके उसके बहुत सारे लाके फिर से छीन लिया अंग्रेज में और 1853 में 1853 में एक अतिहासिक चीज और हुई भारत में पहली पैसेंजर ट्रेन भी चली 1853 में बंबे टू थाने तो यह भारत में किसी भी तरीके की पहली रेलवे थी जो चल 1851 में टेलीग्राफ लाइन भी बिच्छाई गई थी डाइमंड हार्बर से लेकर कलक्ता के बीच में 1854 में डल्हॉजी के टैन्यूर में पोस्ट ऑफिस आक्ट भी लाई गई थी ठीक है तो डलहॉजी के टैन्यूर में डलाजी 1848 से 1856 तक भारत में थे इनी के टैन्यूर म पूरे पंजाब को कबजाया भी था और एक और बात के एक ट्राइब संथल ट्राइब जो सेंटरल इंडिया का एक ट्राइब था जारखन मद्यप्रदेश के जारखन और उसके अलाबा चतिस गरड़ आसपास के लाकों में बसा हुआ एक ट्राइब तो यह जो संथल ट्राइब था इसके उपर अंग्रेजों ने बहुत जुल्म किया और यह संथल ट्राइब के जो लोग थे उनको हाथियों के तले जो है कुचलवा दिया उनके घर पुरे तरीके से बरबाद करवा दिये पंद्रा हजार संथल जो विद्रो कर रहे थे अंग्रेजों खिलाब 1855 में उनको बुरे तरीके से तबाह कर दिया अंग्रेजों ने ठीक है और एक और चीज़ लिजियस डिसेबिलिटीज आक्ट लाई गई थी लिजियस डिसेबिलिटीज आक्ट 1856 में लाई गई वो भी किसके टैन्यवर में डलहौजी के टैन्यवर में ही डलहौजी के समय में ही और अवद अवद एक स्टेट था जो उत्तर प्रदेश बिसिकली उत्तर प्रदेश है जहां मॉडर्डे तो वहाँ पे अवद जो से बहाना बनाके उन्होंने अवद को गवजा लिया मिस्रूल कहकर के 1556 में ठीक है और 1856 में ही उन्होंने फीमेल इंफेंटिसाइड फीमेल मतलब जो छोटी बच्चीयों का जब जन्म होता है तो उनको जन्म होते ही मार दिया जाता था और नर्वली यूमन सेक्रिफाइड इस सारी चीजों पर डलहौदी ने बैन लगा दिया सेंट्रल प्रोविंसेज में ओडिसा में और महराष्ट्रा में एक तो फीमेल इंफेंटिसाइड चोटी बच्चीयों की जो पैदा होते ही जो हत्य कर दी जाती है उस पे रोग लगा दी उन्हों 1848 से 1856 के बीच का tenure है उनका ठीक है इसके बाद आये लॉर्ड विस्काउंट कैनिंग जिनका tenure है 1856 से 1858 as governor general as governor general of British India तो क्योंकि 1858 के बाद से उनका रहेंग फिर बदला जब 1858 में क्या हुआ कि क्राउन रूल आ गया भारत में और 1857 की क्रांती के बाद और यहां से जो है इस्ट इंडिया कंपनी को वापस बुला लिया गया तो पहले जब तक यह इस्ट इंडिया कंपनी के लिए काम करते थे तब तक यह कहला है governor general of British इंडिया 1856 से 1858 तक 1858 मे इंडिया आने के बाद से government of India आने के बाद यह कहलाने लगे वाइस रॉय ऑफ इंडिया तो यह 1858 के बाद भी भारत में रहे 1861 62 तक लेकिन 1858 तक ही यह governor general बनके रहे उसके बाद वाइस रॉय इनके समय पर हिंदू विडो द्री मैरेज आइक्ट आई थी जिसमें जो ऐसी म जाएगी उसको legalize कर दिया गया और इनी के समय में 1857 का विद्रो भी हुआ rebellion भी हुआ और इनी के समय में 1857 में यह फैसलाल गया था अंग्रेजों ने कि तीन presidency universities बनाई जाएंगी एक कलकत्ता में एक बंबे में और एक मदरास में तीन जो में प्रिसिपल उनकी जगाएं थी उन सब जगाओं पे एक एक इनिवर्सेटी साफित की जाएगी जो 1857 में उसी साल की गई दिस साल एक बड़ा युद्धुआ revolt of 1857 ठीक है इसके बाद आगे दो topic है वो है history of press in India ठीक है लेकिन मैं इससे पहले आपको कुछ इस topic के बारे में बता हूँ इससे पहले मैं आपक कि देखो कि इसके बार 1857 देखो हमें यह पता है कि 1857 जो है उसमें एक बड़ा विद्रोव हुआ था सिपाई म्यूटनी कहा जाता है first war of independence कहा जाता है वह सारी चीज़ें हमने डिस्कुस कर लिए रिवोल्ट आप 1857 इसके बाद तीन साल के बाद जब जब 18 देखो पहले तो जैसे यह युद्ध खतम हुआ रिवोल्ट आप 1857 खतम हुआ उसके बाद अंग्रेज लेके आए गवर्मेंट आप इंडिया आप 1858 और उसके तहद बिटिश रानी जो है वह भारत आई और अलाबाद से उन्होंने एक फॉर्मल प्रोक्लेमेशन अनाउस्मेंट किया कि अब से वह भारत की रानी है और जितने भी राजा माराजा है उनको अब रानी के प्रती जो है लॉयल रहना होगा और किसी भी राजा माराजा की संपत्ती नहीं चीनी जाएगी ना सबसीडरी अलाइंस के तहद ना डॉक् भी खत्र फिर यह भी कहा आम लोगों को खुश करने के लिए बार्तियों को अड्मिरिस्ट्रेशन में बड़ा रोल देंगे और उसके लिए फिर 1858 के तीन साल बाद लेकर आए इंडियन कांसिल आक्ट 1861 ठीक है मकसद क्या था भारतियों को अड्मिरिस्ट्रेशन में बड इंडियन कांसिल आक्ट 1861 ठाकि भारतियों को अड्मिरिस्ट्रेशन में बहतर रोल दिया जा सके क्योंकि यही तो प्रमिस किया था रानी ने 1858 में जब वह आई थी भारत में अलावाद में कि भाया हम यहां के लोगों को ब्रिटिश नागरिक समझेंगे जैसे कि जो यह जो एक्ट थी इसने क्या किया कि एक चीज कर दी गवर्नर जनल की कांसिल याद होगी आपको पहले हुआ करती थी गवर्नर जनल और उनके 3-4 साथी जो पहले जो उनकी कांसिल में थे वो मिलके डिसीजन लेते थे कोई भी जो भी भारत में अड्मिस्ट्रेशन का कोई डिसीजन था वो कांसिल उनकी मिलके लेती थी ठीक है और उसमें बाद में लेजिसलेटिव और एक्जिक्यूटिव फंक्शन जलग कर दिये गए थे कि मतलब एक्जिक्यूटिव वहता है कि जो भी लॉइंड और इनक्ट करना है उसके लिए फैसले लेना और लेजिस उन्हें कहा गया कि अब उनके दुबारा से वही दो काम होंगे एक तो वो लोग जो है वो कानून भी बनाएंगे कानून भी बना करके उन्हें इनक्ट करेंगे और उनको लागू भी करेंगे एक्जिक्यूट भी करेंगे तो यह दो फंक्शन हो गए अब एक चीज हुई थी इस इस आक्ट से दो साल पहले जो लॉर्ड विसकाउंट कैनिंग थे उन्हें बना दिया गया था वॉइस रॉइट क्योंकि नई पोस्ट बनाई गई थी इस इंडिया कंपनी जैसे वापिस गई तो उसके साथ गवर्नर जनरल का पत भी खतम कर दिया अब भारत में जो है सीदा राजा या रानी बिटिश मोनार्ख का रूल चलेगा उनके बहाँ पर बिटिश पार्लियम ने बेठा हुँवा सेकरेटरी ऑफ स्टेट जो है वो दो combination है वो होने वाले Secretary of State का और Voice Roy का Secretary of State British Parliament में रहेगा भारत के लिए सारे जो कानून है वो वहाँ पर बनाएगा और उन orders को भारत भेजेगा और भारत में जो देखरे कौन करेगा क्योंकि वहाँ पर बैठके तो Secretary of State यहाँ पर काम नहीं सब्सक्राइब सकता तो उसके लिए यहाँ पर काम करेगा जो वॉइस रॉय और उसकी काउंसल ठीक है अब 1859 में विसकाउंट कैनिंग ने यह सोच लिया था थी मैं काम अकेला नहीं करूँगा मैं पोटफोलियो बाट दूँगा के डिफेंस यह आदमी संभालेगा जो चार उसकी काउंसल पर चार पांस लोग है कोई आदमी जो है वो होम अफेर संभालेगा कोई आदमी एजूके पोटफोलियो का डिविजन हो जाए और इसलिए 1861 की आक्ट में स्पेशल प्रोविजन रखवाया जा गया जिसके जरिये पोटफोलियो बनाये गए कि होम मिनिस्ट्री एक पोटफोलियो है डिफेंस एक पोटफोलियो है और यह बाटा जाएगा वोईसरोई की काउंसल के मेंबर्स के बीच में वोईसरोई अकेला उसको एक दो डेपार्टमेंटस मिलेंगे बाकी के डेपार्टमेंट किसी और को मिलेंगे और इस तरीके से काम जो है वो डिस्ट्रिब्यूट किया जाएगा तो पहले से सिस्टम तो शुरू कर भिया था विसकाउंट मदरास की प्रेजिदेंसी बंबे की प्रेजिदेंसी और बंगाल की तीनों को एक कॉमन सिस्टम में ले आये वे वोईस रॉय की एक्जिक्यूटिव काउंसल जो थी पहले उसमें चार मेंबर थे अब उसमें एक पांचवे मेंबर को जोड़ा गया जो कानून की अच्छी स्पेशल विक्ति भी होना चाहिए उसकी टीम में जो मदद करें तो एक जूरिस्ट होगा पांचवा में में और वोईस रॉय की एक्जिक्यूटिव काउंसल में इस पांच के अलावा एक और प्रोविशन बनाएगा कि 12 और लोग जोईन करेंगे इसे 12 और लोग जोईन कर बनाएंगे जो कानून बनाएंगे लेजिसलेशन लॉव मेकिंग जो है वो उनके हाथ में रहेगी तो वो मिला करके टोटल बॉइसरा की काउंसल के रिमेंबर्स किते हो जाएंगे 17 लेकिन इन 17 में से आधे से जाधा जो है वो नॉन ओफीशल होने चाहिए ये भी शर्त र ये कह दिया गया था इसके बाद बंबे की काउंसल जो है उसको उसकी कानून बनाने की जो पावर थी वो लोटा दी लेजिसलेटिव पावर बंबे और मदरास की लोटा दी गई 1861 में कि बंबे की काउंसल अपने यहां के लोकल लॉज जो है वो बना सकती है मदरास की काउंसिल अपने यहां की लोकल लॉज बना सकती है देकें लेकिन बंगाल की काउंसिल को यह हक मिला 1862 में तो उनकी काउंसिल अलग से उसको अपने लिए लोकल लॉज इनएक्ट करने का जो है हक मिला 1862 में Northwest Frontier Province जो आप पाकिस्तान और अफगानिस्तान वाला रीजन है वो उसको यह हक मिला 1886 में और बर्मा और पंजाब को यह हक मिला 1897 तो एक-एक करके इन सभी इलाकों को अपने लिए लोकल इलाकों के लिए कानून बनाने के हक मिल गए या legislative powers मिल गई लोकल बॉडिस को तो इस तरीके से एक-एक करके सबसे पहले बंबे और मदरास की legislative council वजूद में आई फिर 1862 में बंगाल की अलग उसके बाद फिर North West Frontier प्रोविंस की 1886 में और बर्मा और पंजाब की 1897 ठीक है और वॉइस रॉय कैनिंग जो है उन्होंने जो 1859 से उन्होंने जो शुरू कर दिया था देखा मैंने बताया था ना कि उन्होंने शुरू कर दिया था अपनी तरफ से कि डिपार्टमेंट बांच ने शुरू कर दिया थे कि यह यह जैसे आप बहुता है ना defense minister के पास defense portfolio है finance minister के पास finance portfolio है तो ऐसी portfolio वाला system उन्होंने इनुफॉर्मली शुरू कर दिया था लेकिन 1861 की act से उसे मानने था भी मिल गई ठीक है जी और ठीक है अब एक और चीज़ थी के lord canning जो थे उन्होंने तीन हिंदुस्तानियों को legislative council में शामिल किया कानून बनाने के लिए उन्होंने 12 नए member द्याड किये थे उसमें तीन भारतियों को भी शामिल किया गया था एक थे राजा और बनारस बनारस के राजा दूसरे पट्याला के राजा और तीसरे सर दिन कर राओ 1862 में इनको शामिल किया गया तो यह क्या है कि यह law making process में शामिल होंगे जो 12 नए additional member जोड़े गए तो उसमें से तीन भारतियों ठीक है तो यह था 1861 की act ठीक है जी तो चलो इसके इसे बाद हम बाकी का next lecture में करेंगे और next lecture में क्योंकि जो है अब मैंने आज बहुत सारी information आपको दे दिये बहुत जादा एक साथ नएक अठा हो जाए इसलिए मैं आगे नहीं करा रहा हूं आप इस lecture को दुबारा पीछे से जाकर देखोगे तो फिर आप वो सारी information आगे चलेगे तो यह इंडियन कांसिल आक्ट आई 1861 में थोड़ा से यहां पर मैं एक चीज इससे रिलेटेड बता देता हूं कि जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि गवर्मेंट ओप इंडिया आक्ट 1858 में आए फिर आगे दो गवर्मेंट ओफ इंडिया आक्ट और आई थी 1919 में और गवर्मेंट ओफ इंडिया आक्ट 1935 तो 1858 1919 और 1935 लेकिन बीच में आए थी तीन काउंसिल आक्ट बीच में आए थी तीन काउंसिल आक्ट इंडियान काउंसिल आक्ट ओफ 1861 इंडियान काउंसिल आक्ट 1892 और इंडियान यह तीनों आक्ट क्या थी जिसमें भार्तियों को आड्मिस्टेशन में बहतर रुल देने के लिए इन आक्ट को लाया गया सबसे पहले 1861 की काउंसिल आक्ट जो गर्मेंट ओफ इंडिया आक्ट के तीन साल बाद यह आई थी फिर इंडियान काउंसिल आक्ट ओफ 1892 और फिर इंडियान काउंसिल आक्ट ओफ 181909 अब जो इंडियान काउंसिल आक्ट 1861 थी उसमें देखो लॉमेकिंग बॉड़ी ब प्रोसेस में वाल्व होने के अगर उनके लिए कानून बन रहा है तो उसमें वो खुद इन्वाल्व होंगे तो लेकिन इलेक्शन में लोगों को शामिल किये बिना यह सारे हथ उन्हें कैसे मिल सकते थे तो इलेक्शन भी करवाये जाएंगे तो यह काउंसल आक्ट जो है बेसीकली वो इलेक्शन करवानी के लिए वो जो ग्राउंड तयार किया जा रहा था इन आक्ट के जरीए जो 1861 में और उन्होंने का जिए अभी हम बहुत जादा चीज़ें नहीं कर सकते िरइजन है क्युकूंकि अभी हमारा सिस्टम पुरह तरीके से बना नहीं है तो इसलिए हम लोगों को इलेक्शन अभी करवा के जो है सिस्टम में शामिल नहीं कर सकते बाद में कलकों हम election भी करवाएंगे और उसके जरीये lawmaking process में लोगों के द्वारा चुनकर ही आएंगे तो यह उन्होंने तब कहा 1892 में उन्होंने कहा था कि अब देखो 1861 के बाद अंदाजा था कि 30 साल के बाद एक आक्ट आएंगी 1891 में तब तक political parties को तयार कर लिया जाएगा वो बड़े लंबे समय तक अंगरेजों ने किया नहीं टालते रहे टालते रहे फाइनली 1885 में जाके पहली पॉलिटिकल पार्टी बनाई गई इंडिया नाशनल कॉंग्रेस ठीक है तो 1885 में जाके बनी वो भी क्यों क्योंकि 1891 आने वा जाएंगी प्रोटोटाइप ठीक है तो इसी लिए जो है वो 1885 में फिर फाइनली एक पहली पॉलिटिकल पार्टी कॉंग्रेस बनी और उसके बाद फिर एक एक करके वैसी ही कई पॉलिटिकल पार्टी और भी बनी आगे आने वाने समय तो आज हमने 18 जो इंडियन काउंसिल आक्ट 1861 तक हमने पढ़ा है आगे अगली बार पढ़ेंगे इंडियन काउंसिल आक्ट 1892 और बीच में वही बहुत सारी घटनाएं ठीक है बीच में जो भी घटनाएं हुई है वह सारी हम पढ़ेंगे उसके अलावा प्रेस का अब तक क्या रोल रहा कि प्रेस भारत में कैसे आई थी किस फेजिस में आई थी वह भी हम अगली बार अगले लेक्चर में डिस्कस करेंगे ठीक है चलो तो आज के लिए इतना ही बाकी फिर मिलेंगे नेक्स लेक्चर में जिन लोगों को लगाए कि बहुत जादा डेटा था दुबारा से लेक्चर देखना अराम से फिर आपको चीजे समझ में आ जाएंगे कुपी डिटा एक बार में कई वार होता प्रोसेसिंग करने में उष्किल हो जाती है मेरे पासभी समय कम है तो मुझे जल्दी चलना है, ठीक है, क्योंकि आपकी paper से पहले हमें सब कुछ complete करना है, तो मुझे भी थोड़ा pass चलना है, आपको speed up करना पड़ेगा, तो इसलिए मैं दुबारा repeat नहीं कर पाऊंगा ज्यादा बार, तो आपको ही lecture दुबारा से rewind करके देखना पड़ेगा, ठीक है, चाँ